Hello friends, welcome back to the channel. अगर आप एक टीचर हैं या पेरेंट हैं तो आप एक बड़ी कॉमन सी प्रॉब्लम फेस करते होंगे कई बार कि बच्चा पढ़ता नहीं है। कुछ बच्चे पढ़ने में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं, बहुत मन से पढ़ते हैं, और जबकि बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बिल्कुल पढ़ते ही नहीं, पढ़ना ही नहीं चाहते हैं। आखिर वजह क्या है? एक बार आचार्य चाणक्य ने कहा था कि अगर आप कभी किसी प्रॉब्लम में फंसें तो प्रॉब्लम के टुकड़े टुकड़े कर दीजिए, फिर उसे एनालाइज कीजिए, सॉल्यूशन निकालना आसान हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि जिन बच्चों को आप देखते हैं वो नहीं पढ़ते, असल में वो पढ़ना ही नहीं चाहते। मैंने अपने 20-22 साल के करियर में देखा है कि बहुत से बच्चे कोशिश तो करते हैं, वो एफर्ट करते हैं, वो अपने पेरेंट्स का, टीचर्स की, फ्रेंड्स की, रिलेटिव्स की एप्रिसिएशन पाना चाहते हैं, लेकिन उनकी कोशिश बेकार हो जाती है। उसकी कुछ वजह होती हैं। अगर आप उन वजहों को समझ लेंगे तो आप निश्चित तौर पर बच्चे में इम्प्रूवमेंट ला सकेंगे। ये प्रूवन फैक्ट है, मैं इसकी गारंटी लेता हूँ। लेकिन हाँ, ये भी आप समझिए कि सभी बच्चों पर ये एप्लीकेबल नहीं होता, सिर्फ उनके लिए एप्लीकेबल है जो पढ़ना चाहते हैं लेकिन किन्हीं वजहों से पढ़ नहीं रहे हैं, इंटरेस्ट खो चुके हैं। सबसे पहली वजह जो बच्चों में देखी जाती है कि बच्चों का बेस वीक है। एक बच्चा जिसे ग्रामर नहीं आती, जिसे वर्ड्स की नॉलेज नहीं है, आप उससे कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो टेंथ क्लास में या अलेवेंथ क्लास में स्टोरी राइटिंग कर लेगा, लेटर राइटिंग कर लेगा, पैराग्राफ राइटिंग कर लेगा। जिस बच्चे को रेक्टेंगल के और स्क्वायर के बेसिक कॉन्सेप्ट से क्लियर नहीं है, वो टेंथ क्लास की मैथमेटिक्स के टिपिकल क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व कर लेगा। तो इसका मतलब ये है कि उस बच्चे के बेसिक्स को improve करने की ज़रूरत है। लेकिन कई बार टीचर्स के सामने ये प्रॉब्लम होती है कि उनके पास में इतना टाइम ही नहीं होता कि वो उस बच्चे के बेसिक्स को improve करें और फिर वो जिस क्लास में है उसका सिलेबस पढ़ाएं। बट माय डियर फ्रेंड्स, आपके पास कोई दूसरा सॉल्यूशन भी नहीं है। उस बच्चे के बेसिक्स आपको improve करने ही पड़ेंगे। आप किसी तरह से कोशिश करके आप उसका ये ईयर तो उसे पास करवा देंगे, लेकिन उसे आगे की क्लासेस में बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। तो सबसे पहले बच्चे के बेसिक्स improve कीजिए। अगर आप एक पेरेंट हैं, आपके पास में समय है, आप बच्चे को समय दीजिए, उसके बेसिक्स को improve कीजिए, उसके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कीजिए। अगर आपके पास समय नहीं है तो definitely your, your child needs a personal tutor. दूसरा कॉमन कारण होता है अननेसेसरी वर्कलोड। बहुत से स्कूलों में बच्चों पर बहुत ज़्यादा वर्कलोड है, उन्हें बहुत होमवर्क दिया जाता है, बहुत एक्टिविटीज़ दी जाती है। नतीजा ये कि बच्चे स्ट्रेस में रहते हैं। फिर ऐसे बच्चे जब अपने घर में आते हैं तो उन पर पेरेंट्स का भी प्रेशर होता है, क्योंकि पेरेंट्स भी चाहते हैं कि वो बच्चे अपनी स्टडीज़ में एक्सेल करें। वो भी उनको बार बार टोकते रहते हैं, लेकिन बच्चा असल में इतना प्रेशर झेल नहीं पाता और वो हार मान जाता है। सभी बच्चे एक जैसे नहीं होते, सभी बच्चे में इक्वल स्ट्रेस झेलने की पावर नहीं होती है। तो यहाँ पर स्कूल्स का, ट्यूशन टीचर्स का और पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है। स्कूल्स को भी बच्चों पर अननेसेसरी बर्डन नहीं डालना चाहिए और पेरेंट्स को भी बहुत ज़्यादा टोका टाकी नहीं करनी चाहिए। बच्चों को समझना चाहिए, उनकी प्रॉब्लम को समझना चाहिए, स्कूल में जाकर बात करनी चाहिए। और देखेंगे अगर आपका बच्चा इसी कैटेगरी में आता है कि स्कूल का बहुत ज़्यादा वर्कलोड है, तो आप स्कूल में जाकर के बात कीजिए, आपको आपके बच्चे में फ़र्क नज़र आ सकता है। तीसरा बड़ा कारण होता है बच्चे के घर का माहौल। एक मुझे किस्सा याद आता है जो मैंने अपने करियर में ही फेस किया है कि एक बच्चे के फादर आकर मुझसे बहुत शिकायतें किया करते थे कि ये बिल्कुल भी पढ़ता नहीं है। मुझे कुछ समय बाद पता चला कि उस बच्चे के घर में बहुत ज़्यादा टेंशन्स रहती थी, बहुत ही लड़ाई झगड़े रहते थे पेरेंट्स के बीच में। एक बार वो मेरे पास आए तो मैंने उनसे ये जिक्र किया और जिक्र करते करते एक और बात मेरे सामने निकल कर आई। मैंने उनसे पूछा, क्योंकि उन्होंने मुझे कहा कि ये घर पर बिल्कुल भी रुकता नहीं है, तो मैंने उनसे पूछा कि आपके घर में कुछ एंटरटेनमेंट के सोर्सेज हैं क्या? बच्चे के खेलने के लिए चेस या लूडो है या कोई और इंडोर गेम है, या फिर क्या ये बाहर खेलने के लिए इसको कुछ मिल जाता है, या आपके घर में केबल है? उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं, मैंने केबल हटवा दिया है, ये पढ़ता नहीं है, मेरे घर में इंटरनेट मैं इसीलिए नहीं लगवाता हूँ और हमारे घर में कोई भी खेलने के लिए इंडोर गेम्स नहीं है। यकीन मानिए उस बच्चे के घर में पांच भाई बहन थे। वो क्या पांच भाई बहन आपस में आपस में ही खेलेंगे तो उनको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पेरेंट की गलती है, उन्होंने घर का माहौल ही ऐसा बना दिया कि बच्चा घर में रुकना ही नहीं चाहेगा, तो वो पढ़ेगा क्या? और डेफिनेटली ऐसा बच्चा जो पिछले दो तीन सालों से वैसे भी नहीं पढ़ रहा है तो उसके बेसिक्स तो वीक हो ही चुके हैं। अगर वो कोशिश भी करेगा, कुछ एफर्ट भी लगाएगा, अपनी अपनी किताबें खोलेगा भी, तो चीज़ें उसको समझ में भी नहीं आएंगी। तो घर का माहौल बहुत इंपॉर्टेंट होता है और माहौल पेरेंट्स ही सुधार सकते हैं। कुछ फैमिलीज़ में देखा जाता है कि बच्चों को स्टडीज़ का एनवायरनमेंट ही नहीं मिलता, स्टडीज़ के लिए फैसिलिटीज़ ही नहीं मिलती हैं। उनके घर में प्रॉपर लाइटिंग नहीं है, बच्चे के पढ़ने के लिए घर में शांति नहीं है, हमेशा शोर शराबा बना रहता है, कहीं पर बैठने की प्रॉपर फैसिलिटी नहीं है, उसके पास में टेबल चेयर नहीं है या कोई ऐसी जगह नहीं है सॉलिड सी जिसके ऊपर रख कर के वो नोटबुक को फ्लैट रख के लिख सके। कभी वो बेचारा गद्दे पर बैठ जाता है, कभी वो बेचारा किसी सोफे के ऊपर बैठ जाता है, कभी वो थाइस के ऊपर अपनी नोटबुक को रख के लिखने लगता है।
इतने मुलायम गद्दे पर बैठ जाता है कि बेचारे की बॉडी ही अंदर चली जाती है। तो ऐसी जगह पर अगर आपका बच्चा पढ़ता है तो उसका माइंड बहुत जल्दी रेस्ट की पोजीशन में चला जाएगा, उसकी बॉडी लेज़ी फील करने लगेगी। अगर वो एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा टिक करके बैठना भी चाहेगा तो वो बैठ नहीं पाएगा। अब बच्चे को पढ़ाई का एनवायरनमेंट देना, पढ़ने के लिए फैसिलिटीज़ देना, टेबल चेयर देना, ये पेरेंट्स की जिम्मेदारी होती है। अगर आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं तो ये फैसिलिटीज़ आपको उन्हें देनी चाहिए। क्या आप अपने बच्चे की तारीफ़ नहीं करते हैं? बच्चे की लाइफ में तारीफ़ और प्रेज का बहुत इंपॉर्टेंस है, ये उसके लिए मोटिवेशन का काम करता है। अगर आपका बच्चा असाइनमेंट बहुत अच्छे से बना रहा है, अच्छे मार्क्स लेकर के आ रहा है, और अपने प्रोजेक्ट्स को, अपने मॉडल्स को बड़े अच्छे से बनाता है, बहुत एफर्ट लगाता है, तो आपको उसकी तारीफ़ ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन आप तो तारीफ़ करना भूल ही जाते हैं। बच्चे को भी ऐसा लगता है कि मेरे इतने एफर्ट्स लगाने का, इतनी मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं है। बच्चे के लिए आपकी तारीफ़ ही उसका फ़ायदा है, तो बच्चे की प्रशंसा ज़रूर कीजिए। अगली वजह हो सकती है एजुकेशन की इम्पोर्टेंस को ना समझना। बहुत से परिवारों में जो कि वेल टू do families हैं, प्रॉस्परस फैमिलीज़ हैं, उन परिवारों में एजुकेशन को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती। मैंने अपने खुद के ही फ्रेंड सर्कल में देखा है कि मेरे कुछ फ्रेंड्स जब पढ़ते थे तो पेरेंट्स ने उनको हायर स्टडीज़ के लिए कभी मोटिवेट ही नहीं किया। वो कहते थे बस अपनी बेसिक स्टडीज़ को पूरा कर लो और उसके बाद अपना बिजनेस संभालो। ऐसे बच्चों को लगता है कि हमें ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है, भगवान का दिया हमारे पास में सब कुछ है, जब हम बड़े हो जाएंगे तो अपना ही बिजनेस संभालेंगे, या फिर हमारे पास में बहुत दौलत है, बहुत पैसा है, बैठ करके खाएंगे। तो इस तरह की जो सोच है ये बच्चों के मन में कई बार बचपन से बैठ जाती है और उसका नतीजा ये होता है कि बच्चा पढ़ता है ही नहीं, वो एफर्ट ही नहीं लगाना चाहता, वो कोशिश ही नहीं करना चाहता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा पढ़े तो उसको समझाइए कि बेटा ठीक है, हमारे पास भगवान का दिया हुआ सब कुछ है, लेकिन तुम्हें अपने अपने पैरों पर खड़ा होना बहुत ज़रूरी है, ज़िंदगी बहुत बड़ी है, इसका कुछ पता नहीं, तुम्हें एजुकेशन की ज़रूरत कभी भी पड़ सकती है। हर प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन तो ज़रूर है और आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। बस देखने का नज़रिया, समझने का नज़रिया बदलने की ज़रूरत है। अगर आपका बच्चा नहीं पढ़ता और हमने जो प्रॉब्लम्स डिस्कस की हैं उनमें से कोई वजह है उसके ना पढ़ने की, तो आप उन चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कीजिए। लेकिन अगर आप उस बच्चे के माता-पिता हैं जिसने कसम ही खा ली है कि अब तो मैं कभी पढ़ूंगा ही नहीं, मुझे पढ़ना ही नहीं है, तो ऐसे बच्चे के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, ये मैं समझता हूँ। लेकिन एक पेरेंट होने के नाते हमेशा आपको कोशिश तो करते ही रहना चाहिए। Thanks for watching.